आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी व्रत की सात्विक थाली की कंप्लीट रेसिपी। इस थाली में आज हम बनाने वाले हैं सात्विक पूड़ी, दही वाले आलू और साबुतदाना वड़ा। तो आज मैं आपके लिए व्रत की थाली की रेसिपी लेके आई हूँ, जिसमें प्रॉपर वे में बहुत ही झटपट तरीके से मैं आपको सिखाऊंगी कैसे बना सकते हैं। So hey foodies, welcome back to my channel. आइए सीख लेते हैं बनाना। यहाँ पे एक कढ़ाई में मैंने दो चम्मच तेल गरम करने के लिए रख दिया है। एक चम्मच मैंने इसमें ज़ीरा ऐड किया है, एक हरी मिर्च मैंने इसके अंदर स्लिट करके ऐड कर दी है और एक कप मैं इसमें ऐड करूँगी चॉप टोमेटोज़ और इसे अच्छे से अब हम पकाएंगे। तो टमाटर को बहुत अच्छे से हमें गलाना है इसमें और जैसे जैसे पकते जाएंगे आप इसे हल्का सा करछी से थोड़ा मैश करते जाएं ताकि ये और अच्छे से कुक हो जाएं। तो यहाँ पे जो टमाटर है वो थोड़ा सा पक गए हैं, इसे मैंने अच्छे से मैश कर दिया है करछी से। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी नमक। तो यहाँ पे मैंने सेंधा नमक लिया है क्योंकि ये फास्ट का खाना हम बना रहे हैं, तो इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी एक चम्मच कश्मीरी मिर्च पाउडर, इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इससे इसका कलर एक तो बहुत अच्छा आता है। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी एक चम्मच भुना जीरा पाउडर और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसके अलावा मैं इसमें अब और कोई मसाला ऐड नहीं करूँगी। तो अब मैं इसमें ऐड करूँगी दही। तो मैंने यहाँ पे डेढ़ चम्मच बिल्कुल गाढ़ा दही लिया है, डेढ़ बड़ा चम्मच मैंने इसमें दही ऐड किया है। और फ्लेम को यहाँ पे लो रखिएगा, हाई फ्लेम पे इसे मत कुक करिएगा, अदरवाइज़ जो दही है वो एकदम से पानी छोड़ देगी और सब्ज़ी एकदम अच्छी नहीं बनेगी। यहाँ पे दही और मसाला आपस में बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है, इसका जो कलर है वो बहुत अच्छा आया है, आप देख सकते हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे आलू। तो यहाँ पे मैंने पांच बॉइल्ड आलू लिए हैं जिसे मैंने पीसीस में कट कर दिया था, वो मैं इसमें ऐड कर दूँगी। तो आलू को इसमें अच्छे से मिक्स कर देते हैं ताकि जो मसाला है वो आलू पे अच्छे से कोट हो जाए। और इसके अलावा इसमें एक ट्रिक मैं आपको बताती हूँ, एक आलू को अच्छे से मैश करके इसमें ऐड कर दें। इससे क्या होगा कि जो ग्रेवी है वो थोड़ी सी थिक हो जाएगी और उसका जो टेस्ट है वो बहुत अच्छा आएगा। तो यहाँ पे मैंने अच्छे से इसमें ऐड कर दिया है। थोड़ा सा मैंने इसमें पानी ऐड कर लिया है और अब हम इसे एक दो उबाल आने तक पकाएंगे। तो इससे जो टेस्ट है आलूओं का बहुत अच्छा आता है। तो यहाँ पे आलू जो है वो रेडी हो गए हैं। अब इस पर हम ऐड करेंगे फ्रेश धनिया पत्ती। तो दही वाले आलू जो है यहाँ पे फास्ट के लिए वो बन के रेडी हो गए हैं। आप देख सकते हैं, देखने में ये बहुत ही डिलीशियस लग रहे हैं।
तो ये जो फ्रेंड्स आलू की सब्ज़ी है, ये अभी जैसे जैसे ठंडी होगी थोड़ा और थिक होती चली जाएगी। मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए ठंडा होने के बाद जो इसका टेक्सचर है वो इस टाइप का हो जाएगा। बहुत ही टेस्टी और यमी लगती है ये सब्ज़ी। इसका आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया, बहुत ही टेम्पटिंग लग रही है। तो आइए अब पूड़ी बनाते हैं। यहाँ पे मैंने सिंघाड़े का आटा लिया है, आप कुट्टू का आटा ले सकते हैं, राजगिरे का आटा ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे 200 ग्राम लिया है सिंघाड़े का आटा। इसे एक परात में निकाल लेते हैं और इसमें हम ग्रेट करेंगे आलू। तो यहाँ पे मैं दो बॉइल्ड पोटैटोज़ को यहाँ पे ग्रेट कर लूँगी। इसमें ग्रेट करके ही डालिएगा। जो पूड़ी है बहुत टेस्टी बनती है। अगर आपको नहीं पसंद तो आप आलू को स्किप कर सकते हैं, बट इसमें आलू ग्रेट करके डालेंगे ना तो आपको पूड़ी का स्वाद बहुत टेस्टी लगेगा। अब हम इसमें ऐड करेंगे सॉल्ट और इसे अच्छे से मिक्स करते हुए अब हम थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करेंगे और एक सॉफ्ट टू मीडियम डो हम रेडी कर लेंगे। बहुत ज़्यादा हार्ड डो मत बनाइएगा, अदरवाइज़ पूड़ियाँ बनाते समय बहुत क्रैक्स आएंगे। तो यहाँ पे डो रेडी हो गया, इसे साइड में रख देते हैं। अब हम बनाएंगे यहाँ पे साबूदाना वड़ा। तो यहाँ पे मैंने तीन बॉइल्ड पोटैटोज़ लिए हैं, इसे मैशर के हेल्प से थोड़ा मैश कर लेंगे। तो मैं आज इसे डीप फ्राई करके नहीं बनाऊंगी, इसे हम बनाएंगे अप्पे पैन में। तो यहाँ पे आलू जो है वो मैश हो गए हैं। इसमें एक कप मैं मिलाऊंगी सोक्ड साबूदाना। तो मैंने इसे रात भर सोक कर लिया था। जैसे अगर आपका एक कप साबूदाना है तो आप इसमें डेढ़ गिलास पानी डालिएगा, थोड़ा सा लेवल अप रखिएगा पानी का और रात भर इसे सोक रहने दीजिएगा। अब मैंने इसमें धनिया पत्ती ऐड की है, थोड़ा सा सॉल्ट ऐड किया है, थोड़ी सी कश्मीरी मिर्च पाउडर एक चम्मच के अराउंड और भुना जीरा पाउडर एक चम्मच के अराउंड। इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और एक डो फॉर्म में ले आएंगे। तो जैसा मैंने आपको बताया, आज मैं इसे डीप फ्राई करके नहीं बनाने वाली, मैं इसे अप्पे पैन में बनाऊंगी। तो मैंने यहाँ पे अप्पे पैन ले लिया है और जो डो है वो भी बिल्कुल रेडी हो गया है। अप्पे पैन को हम थोड़ा-थोड़ा ऑयल डाल के ग्रीस कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा ऑयल मैंने कैविटीज़ में डाल दिया है। अब जो हमने डो बनाया था उसके हम बॉल्स बनाएंगे और वो अप्पे पैन की कैविटीज़ में हम प्लेस कर देंगे। तो सारी बॉल्स को मैंने इसमें प्लेस कर दिया है और अब इसको लो टू मीडियम फ्लेम पे क्रिस्पी ब्राउन होने तक दोनों साइड से अच्छे से पकाएंगे। और इसे आपको बहुत अच्छे से पकाना है। जो हमारा यहाँ पे वड़ा है वो एकदम से क्रिस्पी ब्राउन हो जाएगा, बहुत ही टेस्टी लगता है ये वड़ा। तो यहाँ पे हमारा जो satvik thali है उसका सेकंड इंग्रेड सेकंड जो रेसिपी है वो हम यहाँ पे बना रहे हैं। तो इसको जैसे जैसे ब्राउन होते जाए इसे पलट दें। तो यहाँ पे जो साबूदाना वड़ा है वो बनके बिल्कुल रेडी है। आप देख सकते हैं इसका जो आउटर कवर है वो बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी हो गया है और इंटरनली ये बहुत सॉफ्ट रहता है। तो बहुत ही टेस्टी वड़े यहाँ पे बनके रेडी हो गए हैं। अब हम बनाएंगे पूड़ियाँ।
तो पूड़ियों के लिए आज मैं आपको एक बहुत ही सिंपल प्रोसेस बताती हूँ। आप इस टाइप से एक पॉलीथिन ले लें, पॉलीथिन बिल्कुल नीट एंड क्लीन होना चाहिए और उसमें पूड़ी का पेड़ा रखें और इसे हाथों के हेल्प से इस टाइप से चपटा करते जाएं, फैलाते जाएं। Because अगर आप यहाँ पे आटा बहुत टाइट गूंदेंगे या फिर उस पर सूखा आटा लगाएंगे तो आपकी पूड़ियाँ जो हैं बहुत हार्ड बनेंगी। इसीलिए मैंने यहाँ पे सॉफ्ट टू मीडियम डो को बिल्कुल रेडी किया है और इस टाइप से पूड़ियाँ बनाएंगे तो पूड़ियाँ एक तो फूली फूली बनेंगी और बहुत ही सॉफ्ट बनेंगी। अब ईज़िली इसको देखो, इस टाइप से आप पूड़ी को रिमूव कर सकते हैं, बहुत ही आराम से रिमूव हो जाता है। और अब हम इसको फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे मैंने तेल रेडी कर लिया है, तेल काफ़ी अच्छा गर्म होना चाहिए और मैंने पूड़ी इसमें डाल दी है। अब धीरे धीरे प्रेस करते जाएं करछी की हेल्प से और पूड़ियों को पकाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पूड़ियाँ अपने आप धीरे धीरे फूलेंगी और इसको अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक हमें अच्छे से सेकना है दोनों तरफ से। सेम इसी प्रोसेस से आप कुट्टू के आटे की या फिर राजगिरे के आटे की जो भी आप पसंद करते हो उससे बना सकते हैं। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल खस्ता क्रिस्पी एकदम कचौड़ी जैसी जो यहाँ पे पूड़ियाँ हैं वो बन के रेडी हो गई हैं। एक पूड़ी मैं आपको और यहाँ पे फ्राई करके दिखाती हूँ। तो इसे भी हम अच्छे से इसमें ड्रॉप करके धीरे धीरे इसको प्रेस करते जाएं ऑयल में और जो पूड़ी है वो ऑटोमेटिकली अपने आप फूलती चली जाएगी। तो यहाँ पे जो हमारी पूड़ियाँ हैं, जो आप कचौड़ियाँ भी बोल सकते हैं, वो बन के रेडी हो गई हैं। आइए थाली को लगा लेते हैं। तो यहाँ पे पहले हम आलू को लगा लेंगे। अच्छा, जो ये आटा होता है फ्रेंड्स, ये थोड़ा गर्म होता है तो इसके साथ आप दही ज़रूर लीजिएगा और खीरा हो गया, मूली हो गई, ये ठंडी चीज़ें ज़रूर खाइएगा क्योंकि जो आटा होता है ये आजकल वैसे भी गर्मी है और पेट में थोड़ा मतलब गर्म कर जाता है, तो इसीलिए इसके साथ ठंडी चीज़ें ज़रूर खाई जाती हैं। आप लस्सी ले सकते हैं, दही ले सकते हैं, तो ये आप ज़रूर याद रखिएगा। तो यहाँ पे हमारी satvik thali, vrat ki thali बनके बिल्कुल रेडी है। आप देख सकते हैं पूड़ियाँ बहुत सॉफ्ट बनी है इस प्रोसेस से। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा, व्रत में खाएं, सबको खिलाएं। Thank you so much. मिलते हैं नई रेसिपी के साथ।